Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। फ्रेंड्स, आज मैं मूंगफली की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूं। तो ना ही लड्डू हैं ना ही बर्फ़ी। तो अगर आपने इस सर्दी ये मूंगफली की रेसिपी नहीं खाई तो आपकी सर्दी का मज़ा अधूरा है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं इस रेसिपी को और देखते हैं कैसे बनती है। तो ये बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और हेल्दी भी बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पे मैंने ली है करीब डेढ़ कप मूंगफली और वेट में नापें तो ये 200 ग्राम होगी। तो अब हम इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब मूंगफली में थोड़ा सा छिलका उतरने लगे तब तक ही हमें इसको रोस्ट करना है। फिर हम इसको एक बाउल में रख लेंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो मूंगफली हमारी ठंडी हो चुकी है तो इसका हम छिलका इस तरह से उतारेंगे। बहुत ही ईजी तरीका है और छिलका भी आसानी से उतर जाएगा और आपके किचन में बिल्कुल फैलेगा नहीं। तो हमें लेना है एक कॉटन क्लॉथ और कॉटन क्लॉथ को इस तरह से हम मोड़ लेंगे, मतलब फोल्ड कर लेंगे और इसको हम इस तरह से हाथों से थोड़ा सा मसल लेंगे। इस तरह से बहुत ही आसानी से इसका छिलका उतर जाता है और जो भी रह जाते हैं ना उसको आप हाथ से इस तरह से रगड़ दें। हाथों से रगड़ने से भी छिलका इसका उतर जाता है। अब हम इसको एक झारा लेते हैं, झारे से इस तरह से हम इसको छान देते हैं, जो भी छिलका है वो नीचे रह जाता है। और इस तरह से छिलका भी किचन में बिल्कुल फैलता नहीं है, वरना तो छिलका बहुत ज़्यादा उड़ता है किचन में, सारा किचन गंदा हो जाता है। और अगर आप इस ट्रिक से मूंगफली का छिलका निकालेंगे तो बिल्कुल भी आपका किचन गंदा नहीं होगा। और आपको मेरी ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो यहाँ पे देखिए जो इसका छिलका है ना, इसको हम फेंक देंगे। और यहाँ पे मैंने ली है एक कढ़ाई और कढ़ाई में हम ऐड करेंगे गुड़। तो यहाँ पे मैंने गुड़ को नाइफ से कट कर लिया है और ये करीब तीन साढ़े तीन सौ ग्राम गुड़ है। तो अब हम यहाँ पे बहुत थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, करीब आप एक या फिर दो चम्मच इसमें पानी डालें। और यहाँ पे हीट को आप लो रखें, लो हीट पे हमें गुड़ को मेल्ट करना है। और आप मुझे कमेंट में ये बताइए कि आप ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और अभी देखिए यहाँ पे हम गुड़ को अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे लो हीट पे ही आपको गुड़ को पकाना है, वरना गुड़ ना जल जाता है और फिर उसका जो स्वाद है बिल्कुल अच्छा नहीं आता है। तो देखिए यहाँ पे गुड़ पकते पकते करीब दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो अब हम इस तरह से चेक करेंगे। तो एक बाउल में थोड़ा सा ठंडा पानी लीजिए, उसमें गुड़ के कुछ ड्रॉप्स इसमें डाल दीजिए और इसको ठंडा होने के बाद फिर आप इसको इस तरह से चेक कर सकते हैं। और उधर आप अपनी गुड़ को भी चलाते रहिए जिससे वो जले ना। तो अभी जो हमारी गुड़ है देखिए इस तरह से खिंच रही है, तो ये खिंचनी नहीं चाहिए। तो अभी हम इसको थोड़ा और पका लेंगे। तो यहाँ पे हीट को लो ही रखें, बस लो हीट पे हमें इसको कंटिन्यू चलाते हुए कुक कर लेना है। और गुड़ पक जाएगी, उसकी एक और पहचान है, गुड़ पकने के बाद बहुत ही ज़्यादा हल्की हो जाती है एकदम, आपको इसका कलर भी लाइट दिखेगा।
तो देख रहे हैं ना, गुड़ एकदम इस तरह से बहुत ही लाइट वेट हो गया है और कलर भी थोड़ा सा इसका लाइट हो गया है। तो तो हम इसको एक मिनट पकाने के बाद फिर से चेक करेंगे। तो गुड़ को जब हम इस तरह से पकाते हैं ना तो बहुत बार चेक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं रेसिपी बना रही हूँ और आपको परफेक्ट तरीके से दिखाने के लिए मुझे बार बार ये दिखाना पड़ रहा है। तो यहाँ पे देखिए, अब जो हमारा गुड़ है इस तरह से टूट रहा है। तो ये इतना पक चुका है कि ये टूट रहा है, बट यहाँ पे अभी ये परफेक्ट नहीं है। तो अभी हम दोबारा इसको पका लेते हैं फिर से। तो गुड़ का पकना बहुत ज़रूरी है और एकदम परफेक्ट पका होना चाहिए, बहुत ज़्यादा कम भी नहीं और ना ही बहुत ज़्यादा। तो अब हम एक मिनट बाद फिर से इसको चेक करेंगे। तो फिर से मैंने थोड़ा सा गुड़ पानी में डाल दिया है और ठंडा होने के बाद ही आप इसको चेक करें, तभी आपको पता चल पाएगा कि गुड़ हमारा परफेक्ट पका है या नहीं। तो गुड़ थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसको दोबारा से आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो गुड़ है इस तरह से टूट रहा है, देख रहे हैं इस तरह से गुड़ की आवाज़ भी आ रही होगी टूटने की। तो बस जब इस तरह से गुड़ टूटने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे अपनी मूंगफली। फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मूंगफली में थोड़ा बहुत छिलका भी लगा हुआ है, क्योंकि मूंगफली बहुत अच्छे से ठंडी नहीं हो पाई थी और मैंने जल्दबाजी में इसका छिलका निकाला तो ये थोड़ा बहुत लगा इसमें, तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगर आप मूंगफली को अच्छे से ठंडा कर लेंगे ना, फिर आप इसका छिलका निकालेंगे तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। तो अब हम मूंगफली को इसमें मिक्स कर देंगे और फटाफट से इसको चला देंगे और गैस को आप यहाँ पे ऑफ़ कर दें। और आप चाहें तो आप मूंगफली के साथ थोड़ा सा तिल भी डाल सकते हैं रोस्ट करके। तो अभी हम इसको इस तरह से मिक्स करते जाएंगे, चलाते जाएंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और ठंडा जब ये हो जाएगा ना, पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। आप देख रहे हैं ना इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो गई है। तो आप यहाँ पे ये वाला प्रोसेस पहले ही करके रखिए, क्योंकि आपको बटर पेपर में थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है। बटर पेपर पे लगा सकते हैं या फिर आपके पास थाली है, थाली को उल्टा करके उस पर लगा सकते हैं ऑयल, और उस पर हम अपना ये मिक्सचर डाल देते हैं। और इस तरह से थोड़ा सा हम इसको लेवल कर लेते हैं। हाथों में ऑयल लगा लीजिए। तो यहाँ पे जो हमारा मिक्सचर है ना, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, बट बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से हम इसको लेवल कर लेंगे। और यहाँ पे बेलन में भी थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और इसको हम इस तरह से थोड़ा सा बेल लेते हैं ताकि इसकी जो ऊपर की लेयर है ना, एकदम चिकनी हो जाए। तो एक साथ कर लिया है मैंने इसको। अब यहीं पे आप इसमें कट लगा दीजिए, जितने छोटे बड़े पीस आप काटना चाहते हैं इसके। तो सबसे पहले जो इसके किनारे ना, उनको कट कर दीजिए, क्योंकि किनारे अनइवन हैं। तो यहाँ पे हम इसको इस तरह से थोड़ा सा बर्फ़ी के शेप में कट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आज मैं बना रही हूँ मूंगफली की gajak. तो gajak कह सकते हैं या फिर आप इसको chikki भी बोल सकते हैं।
तो peanut गुड़ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं तो बच्चों को ज़रूर देना चाहिए और बड़े भी बहुत ही मन से खाते हैं। तो अब हम गरम गरम में भी इस तरह से इसमें मार्क कर देंगे ताकि ये जब ठंडी हो जाए तो बहुत ही अच्छी से ये निकल पाए। तो यहाँ पे आप इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए करीब आधे घंटे के लिए। तो अब आधा घंटा भी हो चुका है और आपको दिखाते हैं, देखिए एकदम परफेक्ट ये हमारी chikki बन के तैयार है। तो chikki बनाने का बहुत ही आसान तरीका है ये और इस तरह से देखिए हर एक पीस निकल आता है जब हम पहले इसमें निशान लगा देते हैं। तो यहाँ पे जो इसका बटर पेपर है इसको भी हम अच्छे से छुड़ा देते हैं। तो मैं आपको अभी तोड़ के भी दिखाऊंगी, एकदम परफेक्ट हमारी chikki बनी है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल को भी प्रेस कीजिए और आप मुझे Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो लीजिए हमारी बहुत ही टेस्टी peanut chikki बनके तैयार है। तो टूटने से ही आप देख रहे होंगे ना इसका क्रंच कितना है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। और अगर आप इसे और ही ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करके थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिए, उनको भी ऐड कर सकते हैं मूंगफली के साथ, और साथ ही थोड़े से तिल भी ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा नारियल भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आपकी chikki और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आप इस तरह से ज़रूर बनाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप मुझे इंस्टा और Facebook दोनों पे फॉलो भी कर सकते हैं, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.